Allah K Kamalat देखो, कमालात। शहद की मक्खी से क्या काम ले रहा है? शहद बनाने का। इतना छोटा सा सर है उस मक्खी का, उसको Allah ने समझा दिया है कि तूने कैसे बनाना है शहद। मच्छर का सर इतना छोटा है और उसकी 400 या 200 आंखें होती हैं इतने से सर में। कैसे Allah ने उसमें बल्ब फिट कर दिए हैं मच्छर के अंदर। ये कमाल है या नहीं है? Allah फरमाते हैं कि जिन लोगों से तुम मोहब्बत करते हो ना और Allah के साथ उसको शरीक करते हो, लन यखलुकू ज़ुबाबन, एक मक्खी नहीं बना सकते, एक गंदा कीड़ा नहीं पैदा कर सकते। ये Allah का कमाल है कि उसने मक्खियां भी बनाई, उसने मच्छर भी बनाए, बड़े बड़े जानवर भी बनाए, छोटे छोटे जानवर भी बनाए। और कैसे उसने अंडे से चूजा कैसे निकालता है, वो अंडे को तोड़ के देखें आप, जर्दी और सफेदी के अलावा आपको उसमें कुछ भी नजर नहीं आएगा। उसने मुर्गी को ये सिखा दिया कि जब वो अंडा देगी थोड़े दिनों के बाद उस पे जाके बैठ जाएगी, उसको हीट मिलती है और उसमें चोंच भी पैदा होती है, आंख भी पैदा होती है, नाक भी पैदा होती है, दिल भी पैदा होता है, उसके गुर्दे भी बन रहे हैं उसी जर्दी और सफेदी में। क्या कुदरत के कमालात। और 21 दिन के अंदर वो चूजा चोंच से अपनी उसका खौल तोड़ के बाहर निकलता है और बाहर निकलते ही दाना चुगना शुरू कर देता है। वो पहले दिन उसे पता चल जाता है मेरा दोस्त कौन है और मेरा दुश्मन कौन है। अपनी मां को पहचानता है और जैसे ही कोई जानवर देखेगा फौरन भागता हुआ जाएगा। उसे किसने सिखाया? उस खौल के अंदर जब वो जर्दी और सफेदी था, उसे कौन सिखा रहा है कि तेरा दुश्मन कौन है और तेरी दोस्ती किससे होगी? ये Allah K Kamalat. बकरी का बच्चा पैदा होता है, अभी दुनिया में कुछ नहीं देखा उसने, और फौरन अपनी मां के थनों की तरफ लपकता है। उसे किसने बताया कि तेरी जरूरत दूध है और ये दूध तुझे यहां से मिलेगा? किसने सिखाया उसको? कैसे कैसे कमालात दिखा रहा है, कैसे कैसे। ये जो हमारा दिल है, दिल ये मोटर है पानी की, इधर से खून चूसा और उधर से आगे फेंका उसको। ये मोटर हमारे दिल में जब बच्चा 4 महीने का होता है तो ये मोटर चलना शुरू हो जाती है, और जो चलती है किसी की 80 साल तक चलती है, किसी की 90 साल तक चलती है। रुकती है तो हमारी कोताही से रुकती है, हम पराठे और कोलेस्ट्रॉल खा खा के उसका बेड़ा गर्क कर देते। लेकिन Allah ने ऐसी मशीन बनाई है कि 90-80 साल कहीं भी नहीं गए, चलती रहेगी। और दम रुका समझो अगर दम भर भी ये सागर रुका, मेरा दौरे जिंदगी है ये जो दौरे जाम है। एक शायर ने कहा है ना कि ये जो शराब का दौर चल रहा है ना, यही मेरा दौरे जिंदगी है। अगर ये एक सेकंड के लिए रुक गया तो मेरा दम भी रुक गया। तो ये बिल्कुल दिल पे सादिक आती है, एक सेकंड के लिए रुका तो आप रुक गए, फिर कोई इसको दोबारा नहीं चला सकता। ऐसी मशीन है। और इसकी एक्सरसाइज क्या है? इसको और चलाना।
अगर दिल को जिंदा रखना है, भागो, दौड़ो, इसको और धड़काओ। ये थकता नहीं है, ये कहते हैं मुझे और धड़काओ तो मैं सही चलूंगा। आंखें बना दी, ये जो हमारी आंखें ये Allah K Kamalat में से कुछ भी नहीं है, तो बहुत थोड़े कमालात हम बयान कर रहे हैं। आंखें क्या हैं, आज साइंस ने हजारों साल हो गए तरक्की करते करते, आज साइंस ने डिजिटल कैमरा ईजाद किया है। और ये किसकी आंख, इंसानी आंख की नकल मारी है। ये Allah ने ये पहले से हमारी दिमाग में ये कैमरा फिट किया हुआ है। आज साइंस ने इस कैमरे की नकल मार के कैमरा बनाया है, इसको देख के बनाया है डिजिटल कैमरा। और कितनी मेहनत से बनाया, तारे हैं और जनाब उसमें लेंस लगते हैं, एक कंपनी का मैनेजर होता है, बहुत सारे एम्प्लॉयज होते हैं, उनकी तनख्वाहें जाती हैं, फिर हो गया वो सारा पूरा, फिर वो पूरे जो है ना उसका एक फ्रेमवर्क बनता है, फिर जाके एक कैमरा वजूद में आता है। और Allah कैसे बनाता है? रोटी से। माँ के रहम में जब पानी, जिस पानी से Allah बच्चे को बनाते हैं, माँ क्या खाती है? रोटी है भाई, यही खाती है ना, रोटी खाएगी, दूध पिएगी, और इस जमाने की माँ होगी तो पापे खाएगी, यही चीजें खाएगी, और जायदादें भी खाएगी, बाज़ दफा ऐसा भी होता है। तो वो जायदादें खा रही है, विरासत खा रही है, Allah उससे बना क्या रहे हैं? कुछ भी खा लो, उस पानी में बच्चे की आंख बनेगी, बच्चे की नाक बनेगी उसी रोटी से, उसी से बच्चे के उंगलियां बनेंगी, टांगे बनेंगी, हर हर चीज, और दिमाग बनेगा, उस दिमाग में सोचने समझने की सलाहियत पैदा होगी। ये सारा मटेरियल कहां से मिल रहा है इनको? रोटी से, रोटी से। नहीं आ रही समझ में भाई। खिलाड़ियों के कमालात समझ में आते हैं, अदाकारों की एक्टिंग समझ में आती है, मगर Allah K Kamalat समझ में नहीं आते। वफी अनफुसिकुम, Allah कह रहे हैं तुम्हारी जात के अंदर मैंने अपने कमालात दिखा दिए हैं, तुम्हें इसके लिए मैच देखने की जरूरत नहीं है, तुम्हारे अंदर अब ऐसे कमालात हैं। और जब बच्चा पैदा होता है तो अभी तक मां रोटी खाती थी, उससे खून बनता था, और खून से मां के बाल बनते थे, मां की आंखों में रोशनी आती थी, बच्चे की स्ट्रक्चर बन रहा था। जैसे ही पैदा हुआ उसी खून से ये सारी चीजें बनेंगी, और साथ साथ दूध बनना भी, बोलो ना यार क्या हो गया आप लोग, दूध बनना भी क्या हो जाता है, शुरू हो जाता है। फिर वो दूध बनता भी है और उसकी सप्लाई जहां से होनी है वहां पहुंच भी जाता है। और बच्चा जब पैदा होता है उसे कुछ भी पता नहीं होता सिवाय एक चीज के, उसे ये पता होता है कि मुझे दूध कहां से मिलेगा और वो दूध मेरे हलक में कैसे उतरेगा। यही वजह है कि बच्चा पैदाइश के बाद अगर 2-3 दिन उसको दूध ना पिलाया जाए तो बच्चा दूध पीने का तरीका भूल जाता है। फिर सिरिंज के जरिए उसके हलक में, चम्मच के जरिए उसके हलक में डालना पड़ता है, वो सक नहीं कर सकता, क्योंकि वो दूध को सक करने का तरीका उसने मां के पेट में Allah से सीखा होता है। पैदाइश के बाद अगर 2-4 दिन ये प्रैक्टिस ना हो तो बच्चा ये तरीका भूल जाता है। ये किसके कमालात हैं?
Allah फरमाते हैं अगर तुम Allah K Kamalat लिखने बैठ जाओ, सातों समंदर स्याही हो और जितने दरख्त हैं इनको काट के कलम बना लो, मा नफिदत कलिमातुल्लाह, Allah K Kamalat खत्म नहीं होंगे। एक एक चीज में उसकी कुदरत झलक रही है, एक एक चीज में। ये जो हमारी पलकें हैं ये खामखा में नहीं है, ये पलकें रोशनी आने से हमें, ये जो बाल है ना पलकों के ऊपर, ये काले रंग के, इसमें मसलहत है। अगर ये काले बाल ना हो तो हमारी आंखों में रोशनी दाखिल होगी, हमारी आंखें, हमें हर वक्त अपनी पलकें झपकना पड़ेंगी। Allah ने ये पलकें पैदा की हैं, ये रोशनी को जज्ब, काला रंग रोशनी को जज्ब करता है। तभी आप देखें जिनकी पलकें सफेद होती हैं वो आंखें खोल के सही तरह से बात नहीं कर सकते। कैसे कमालात हैं, उसे एक एक चीज का इल्म है, एक एक चीज का इल्म। Allah फरमाते हैं वफी अनफुसिकुम, तुम्हारी जात में भी हमारी कुदरत के कमालात हैं। और जानवरों में अफला यंजुरून इलल इबिली कैफ खुलिकत, ऊंट को नहीं देखते कैसा बना है। ऊंट पे साइंसदानों ने किताबें लिखी हैं, पूरी पूरी किताबें लिखी हैं, रेगिस्तान के हिसाब से उसको डिजाइन किया गया। तो अगर मैं इस मौजू पर बात करना चाहूँ वक्त बहुत हो जाएगा, मैं सिर्फ इशारे दे रहा हूं। तो कमालात किसके सबसे ज्यादा है भाई? Allah. तो फिर Allah से मोहब्बत क्यों नहीं करते? इसलिए कि टीवी के सामने से हटोगे तो Allah K Kamalat समझ में आएंगे ना। टीवी के सामने बैठे रहोगे 24 घंटे तो अदाकारों के, फनकारों के, सियासतदानों के और खिलाड़ियों के कमालात आएंगे और उनकी मोहब्बत दिल में पैदा होगी। मस्जिद में आओगे, मौलवी साहब से Allah की बातें सुनोगे, तबलीग में वक्त लगाओगे, Allah की बड़ाई सुनोगे, तो फिर किसकी बड़ाई दिल में आएगी? तो इसलिए तबलीग में वक्त लगाया करो। तबलीग वाले कोई फिरकावारियत की बात नहीं करते, वो सिर्फ क्या करते हैं, Allah की किबरियाई बयान करते हैं, जो कि हमारे लिए इस वक्त बहुत ज्यादा, बोलो ना यार, जरूर। Allah की किबरियाई ही तो नहीं है जिसकी वजह से सारे मसाइल खड़े हो रहे हैं।